दोस्तों, पिछले 15-20 दिनों से हम लगातार कह रहे हैं कि Maldives के प्रति हमारी जो वेट एंड वॉच की पॉलिसी है वह पूरी तरह से विफल है। हमने प्रोएक्टिव होना चाहिए, Maldives के खिलाफ एक्शन लेना चाहिए। तो हमारा विरोध कोई Maldives की जनता नहीं कर रही है, भारत में बैठे Maldives समर्थक नहीं कर रहे हैं, हमारे अपने भारतीय हमारी पीठ पर कोड़े बरसा रहे हैं भैया ऑनलाइन आकर कि भैया जी तुम अनाप शनाप बातें करते हो। अरे हम कोई बात नहीं कर रहे हैं, आप अखबार पढ़ लो। भारतीय नेवी के साथ हाइड्रोलॉजी का जो एग्रीमेंट था वो Maldives ने निरस्त कर दिया। 2019 में बना था एग्रीमेंट, अब टर्मिनेट कर दिया। इनका कहना है कि हम तो हाइड्रोलॉजी सर्वे खुद करेंगे, Maldives के आसपास कहाँ कितनी गहराई है हम पता लगाएंगे। अरे ये दो कौड़ी का देश खुद की खपत के लिए नारियल प्याज शक्कर नहीं जुटा सकते, लेकिन ये दो मुंहे सांप आज हाइड्रोलॉजी सर्वे करेंगे। इनकी शक्ल देख के बताइए औकात है इनकी। भारतीय नेवी का एग्रीमेंट छीन के ये चाइनीज जहाज बुलवाएंगे, देखना। Maldives भारत का दोस्त नहीं बन सकता। इतनी छोटी सी बात अधिकांश भारतीयों के भेजे में आज तक नहीं घुस रही है जनाब। यही कारण है कि Maldives ने अपने पूरे इतिहास के रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। 18 लाख पर्यटक गए हैं Maldives में, उसमें से 2 लाख पर्यटक भारत से गए हैं। भारत दूसरे नंबर पर सबसे अधिक टूरिस्ट भेज रहा है Maldives. ये जो 2 लाख लोग हैं इनको रोकने की वकालत हम पहले दिन से कर रहे हैं और वो पूरी तरह से संभव है। तो जनाब अभी कनाडा का विवाद हुआ था तो हमने उनके राजदूतों को, उनके दूतावास के अधिकारियों को धक्के मार के भगाया था कि नहीं भगाया था। Maldives तो कनाडा से ज्यादा बुरा कर रहा है हमारे साथ। तो भारत में Maldives के राजदूतावास में जो बड़े-बड़े अधिकारी बैठे हैं वो भैया जी कौन सा पहाड़ तोड़ रहे हैं यहाँ पर। जब आपसी संबंध खराब हो रहे हैं तो उनको बाहर का रास्ता दिखाना चाहिए। अब दोस्तों आप में से कुछ लोग चिल्लाएंगे कि Modi जी को तुम सलाह देते हो, तुम्हारी औकात क्या है। तो जनाब Modi जी में तो हमें बहुत ज्यादा भरोसा है, लेकिन साथ में हम Maldives की पॉलिटिक्स को भी फॉलो करते हैं। Maldives के अखबार की खबर है जनाब, देखिए आप, Maldives के लीडर्स ने कहा था कि भारतीय राजदूतावास जो Maldives में है उस पर हमला करना चाहिए। जिस लीडर ने यह कहा था वो मोइज़ू के पार्टी के सदस्य हैं। अब्दुल्ला यामीन के द्वारा चलाई जा रही India आउट कैंपेन में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे थे। दोस्तों चाहे हम शुतुरमुर्ग की तरह जमीन में सरगाड़ लें, लेकिन जमीनी वास्तविकता नहीं बदलेगी। अब्दुल्ला यामीन अलग हो चुके हैं मोइज़ू से। तो Islamic radicals, Islamic fundamentalist, Islamic आतंकवादी जो Maldives के हैं उनके सपोर्ट के लिए अब्दुल्ला यामीन और मोइजू के बीच कांटे की टक्कर है, इसलिए दोनों के बीच में रेस चल रही है अपने आप को बड़ा एंटी India दिखाने की। ध्यान दीजिएगा, अगले 2-3 महीने बाद वहां पर पार्लियामेंट्री इलेक्शन है, जिसमें बहुमत प्राप्त करना मोइजू की जिंदगी का एकमात्र उद्देश्य है। तो India आउट कैंपेन और भड़केगी, भारत के साथ किए जा रहे एग्रीमेंट और तोड़े जाएंगे, चीन की लॉलीपॉप और चूसी जाएगी। इसलिए Maldives के साथ सभी एग्रीमेंट को हमने होल्ड पर रखना चाहिए, Maldives को जाने वाले जरूरी सामग्री पर रोक लगना चाहिए और Maldives के राजदूत को भारत से धक्के मारकर भगाना चाहिए। भारत Maldives के संबंधों की लुटिया अगले 5 सालों के लिए, कम से कम अगले 5 सालों के लिए डूब चुकी है। इसको उबारने का हम कितना भी प्रयास कर लें संभव नहीं होगा। दोस्तों आज देख लीजिए, भारतीय Share Market 21,300 के लेवल पर शान से खड़ा हुआ है और इसी तरह मार्केट ऊपर चढ़ता रहेगा, बीच-बीच में गिरावटें भी आएंगी, वो चलता रहेगा। पॉइंट यह है, गिरावट में खरीदने के लिए, उछाल के बाद बेचने के लिए, सही अनुमान लगाने के लिए, भविष्यवाणी करने के लिए जरूरी हुनर और कलाएं सीख लीजिए। किंतु ध्यान रखिएगा, अगले 16 दिनों के बाद हमारे तीनों आत्मनिर्भर इन्वेस्टर फ्यूचर्स एवं ऑप्शंस कोर्स की फीस डबल होने जा रही है, डबल। इसलिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके अपना पसंदीदा आत्मनिर्भर इन्वेस्टर फ्यूचर्स एवं ऑप्शंस कोर्स अभी के अभी ज्वाइन कर लीजिएगा।